हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहां कहीं भी होंगे सुरक्षित होंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन की घंटी होती है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी ब्लॉग, जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो फ्री में आप सब्सक्राइब कर सकते हो, इसमें किसी का कोई चार्ज नहीं कटता है, तो आप फ्री में सब्सक्राइब करके हेल्प कर सकते हो। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो हमारे लाइफ से जुड़ी बातें जानने के लिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन की घंटी होती है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, आप सभी की सपोर्ट की ज़रूरत है। तो ठंड बहुत बढ़ गई है और
कौन- इसके ऊपर इसके साथ हटा हटवा दिया।
हाँ तो कहाँ खोला वो?
हाँ, तो क्या बोलते हैं यही पीछे मेन रोड हाँ, कौन सी बोला है?
ब्लॉगिंग स्टार्ट।
हाँ, पटेल नगर में मेन रोड पे ही। तो तो उसके बाद चलो बढ़िया है। हाँ, क्या बोलते हैं उसको हटाओ उसको। और फिर हमने चलो उससे अच्छा अब मैं तो नौकरी कर ही रहा था छोड़ा नहीं अच्छा हुआ छोड़ा नहीं मैंने।
नहीं तो किराया कहाँ से देते?
तो।
तो यहाँ पर हस्बैंड एक काम स्टार्ट किए थे, अपना बिजनेस। सोच रहे थे कि कोई दुकान उकान खोलूं, तो एक दुकान खोले थे, मगर दुकान का किराया इतना ज़्यादा था, इतना ज़्यादा था कि हम सब पिस्ता बाहर हो गए। फिर आखिर में एक महीना के अंदर ही मैंने बंद उंद करवा दिया कि घर कहाँ से चलेगा, बच्चे कहाँ से पढ़ेंगे और खाना कहाँ से खाएंगे, तो इस चक्कर में।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए हमारे घर पे कौन आए हैं, मेरे छोटा देवर जी हैं, देख सकते हैं। मास्क उतारिए, पहचान लीजिए, देख सकते हैं ये। देखिए, और कुछ काम था इसलिए आए हैं। तो ये हमारे लाडला है, सबसे छोटे हैं घर में, देख लीजिए अच्छा से गौर से पहचान लीजिए। सब हम सब दिल्ली में ही आसपास में ही रहते हैं, सब काम वाम करते हैं, अपना अपना फैमिली के साथ रहते हैं। और इधर देखिए Aditya और Ajay का मस्ती चल रहा है। और जैसे कि आपको पता है कैमरे में आते नहीं है। <laughs> तो चलिए चैनल पे फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी ब्लॉग अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो बिंदास सब्सक्राइब कर सकते हो, इसका कोई चार्ज नहीं कटता है। तो वीडियो में कंटिन्यू रहिए और वीडियो को शेयर करिए। तो चलिए,
तो यहाँ पर हमारे देवर जी आए हैं, तो ढेर सारी बातें हुई है और ढेर सारी मस्ती हुई है। उसके बाद एक से डेढ़ घंटे के बाद जब आए थे तो हाथ पांव धुलवाने के बाद मैं जस्ट मैं पूछी थी कि खाना वाना च-, लेके आऊँ कि नहीं तो उन्होंने बोला था कि अभी अभी तो जस्ट मैं खा के ही आया हूँ तो अभी मुझे खाना नहीं है। तो फिर उस टाइम हम सब आपस में बातें कर रहे थे और मस्ती चल रही थी अपनी अपनी बातें बता रहे थे, क्योंकि इस लॉकडाउन में बहुत दिनों के बाद हम किसी से मिले हैं और क्योंकि कोरोना वायरस में जहाँ जो फैमिली है वहाँ अपना अपना घर में रहो, गाँव में हैं तो गाँव में रहो, जहाँ भी हैं अपने अपने घरों में रहें, सेफ़ रहें, सुरक्षित रहें। तो इसलिए कोई मिलने नहीं आ रहा था, न हम जा रहे थे मिलने के लिए, मगर कुछ काम थे और और एक गाँव जा रहे थे शायद तो मैं मम्मी के लिए कुछ दे रही थी तो इसलिए मैं बुलाई थी कि यहाँ से आप जा रहे हो तो मम्मी के लिए कुछ कुछ लेके चले जाइए। तो मम्मी के लिए मैंने ख़रीदारी किया था तो वो मैं दे रही थी और उसके बाद बातें बातें करने के बाद आज मैं मैं जान रही थी, मुझे पता था कि मेरे देवर जी आने वाले हैं तो मैं इन्हीं के लिए मैं मछली और चावल में बना के रखी थी। तो यहाँ पे देख सकते हो मछली की रेसिपी मैं नहीं शेयर कर पाई हूँ क्योंकि जल्दी जल्दी मैं बनाई थी और मछली सच में बहुत टेस्टी बनी थी, बिहारी स्टाइल मछली बनी थी। और देख सकते हो यहाँ पे मैं खाना लगा दे, देती हूँ और सबको मैंने खाना भी दे दिया है।
एक बीबी पे ढाई रुपया अगर खुद रेफरेंस है तो एक बीबी पे एक रुपया एक्स्ट्रा है।
हम्म। फौजी पे एक बीबी क्या बोला? एक बीबी।
अरे बीवी मतलब दूसरा बीवी होगा।
बिज़नेस बोलिए हम।
अच्छा अच्छा बिज़नेस अच्छा
हम्म। अभी चलिए रहा तो स्टार्ट वाला।
भैया सोच रहे होंगे कि कितना बीवी पटाएगा। ये जो पर बीवी के ऊपर हिसाब बता रहा है भाई।
तो यहाँ पर देवर जी कुछ अलग से ज्वाइनिंग किए हैं एक्स्ट्रा काम को। तो यहाँ पे बोल रहे थे कि बीवी पर बीबी तो यहाँ पे मुझे भी हँसी आ गई थी कि बीबी की बातें कर रहे हैं। तो भैया भी बोल रहे थे कि क्या बोल रहा है तू? तो मैं ही बोल रही थी कि वो कुछ दूसरा बीबी होगा। तो भैया बोल रहे थे, अच्छे अच्छे अच्छे। तो यहाँ पर हँसी आ रही थी और खूब बातें हो रही थी। तो यहाँ पे खाना भी खा रहे हैं और मैं कुछ दिखा रहे थे पिक्चर वगैरह। कि इस तरह से कुछ अपना फ़ोटो और जो मोबाइल में फ़ोटो वोटो था तो कुछ फ़ोटो वोटो हम सबको दिखा रहे थे तो यही आपस में देख रहे थे। मगर देख सकते हो डिस्टेंस का फॉलो पूरा हो रहा है इस लॉकडाउन में, सब डिस्टेंस के फॉलो में ही है। तो यहाँ पर खाना वाना मैंने दे दिया और मछली सच में बहुत टेस्टी बनी थी, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। उसके बाद खाना वाना खाने के बाद हम आ गए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं खाना वाना खिलाने के बाद और खाने के बाद बच्चे उच्चों को भी खाना मैंने खिला दिया है और साफ़ सफ़ाई हो गई है। तो उसके बाद सिर्फ़ बर्तन धोना था तो मैं सोची चलो हाथ लगे मैं बर्तन भी साफ़ कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैं बर्तन वर्तन धोने के लिए आ गई हूँ और ये जो सिंक का नीचे का जो पाइप है ना, वो पाइप टूट गया है तो बहुत दिक्कत होती है। साइड साइड में पानी जो है मतलब गिरने लगता है तो किचन ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो इसलिए और मछली बनी थी तो मुझे मैं सोची कि चलो मैं अगर सिंक में बर्तन धोती हूँ तो मछली का पानी वानी इधर उधर गिरेगा तो और ज़्यादा फैल जाएगा तो इसलिए मैं यहाँ पे आ गई हूँ बर्तन वर्तन धोने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं बर्तन धो रही हूँ और अजय बोल रहा है कि मम्मा मैं मैं भी तुम्हारा हेल्प करना चाह रहा हूँ, मैं भी बर्तन धोऊँगा। तो मैं बोल रही थी कि बेटा अभी ठंड बढ़ रही है, सबको ठंड लग रही है, तू हमारा हेल्प करेगा जब बड़ा होके हेल्प करना। तो यहाँ पे ज़िद्दी कर रहा था, फिर मैं इसको डांट के यहाँ से भगाई कि बेटा जी यहाँ से हट जाओ। तो फिर यहाँ पे पाइप लगा के दिया है अपने मन से कि मम्मी मैं तुम्हारा हेल्प करना चाहता हूँ। तो फिर मैं बोली कि बेटा यहाँ पे सामने में पानी रखी है तो मैं पहले इस पानी को इस्तेमाल करूँगी। तो फिर यहाँ पे हट गया है। तो फिर थोड़ा सा ये नाराज़ हो गया। फिर मैं बोली, इसमें नाराज़ होने की क्या बातें हैं? ये यहाँ पे पानी रखी है तो पहले जो सामने पानी होता है उसको इस्तेमाल करते हैं, फिर दूसरा पानी को इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर मैं बर्तन वर्तन हमारे साबुन से सारे बर्तन को मैंने साबुन लगा लिया है, अच्छे से मांज लिया है। अब मैं पानी ले रही हूँ तो पानी से दो से तीन पानी से मैं फ्रेश कर लूँगी। तो दो दूसरे बाल्टे में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ पानी और फिर थोड़ा सा पानी से सारे बर्तन में मैंने डाल दिया है, जो कि दिखा नहीं पाई हूँ।
एक ही का ऊपर है क्या? एक ही का ऊपर है।
तो इस तरह से बर्तन जो है अभी तो वैसे सूख नहीं पाते हैं, जल्दी जल्दी धुल जाते हैं, गर्मी में बहुत मुश्किल हो जाता है।
दो दो क्यों नहीं लाया?
और यहाँ पे मैं कुछ बोल रही थी तो बहुत परेशान कर रहे थे बच्चे और मैं ठंड से बच्चे को मैं बचा रही थी कि ठंड में पानी मत छुओ मत छुओ, मगर ये दोनों मान ही नहीं रहे थे। फिर इसी पे मुझे डांट आनी आ गई और दोनों को थोड़ा सा मैंने फटकार लगा दिया। और यहाँ पर बर्तन वर्तन धोने के बाद मैं आ, कुछ कपड़े थे, मैं नहाई थी बच्चे को और हस्बैंड को कपड़े थे, तो मैं फिर बर्तन धोने के बाद कपड़े को धोना स्टार्ट कर दिया हूँ। तो बाल्टी में मैंने सरफ पानी घोल लिया है और सारे कपड़े को धो धो के मैं निकाल लूँगी। फिर दो से तीन पानी से पानी से निकाल के फिर मैं फैला दूँगी कपड़े और फिर सूखते रहेंगे धीरे धीरे।
कड़क कड़क
फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ, तो आप सब भी आ जाइए चाय पीने के लिए। तो यहाँ पर अदरक, चाय पत्ती, दूध सब कुछ पड़ के चाय अच्छे से उबाल आ गई है। लास्ट में मैं थोड़ी सी चीनी डाल रही हूँ और बस तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं कि मुझे चीनी मत दिया करो, थोड़ा बहुत नाम अंतर का। वैसे भी मुझे भी ज़्यादा चीनी पसंद नहीं है, हल्की हल्की मीठी वाली चाय अच्छी लगती है। और वैसे भी इस लॉकडाउन में ज़्यादा कुछ व्यायाम हो नहीं पाता है, तो ज़्यादा चीनी खाना सेहत के लिए बहुत ही हार्मफुल यानी ख़तरनाक हो सकता है। तो इसलिए मैं भी कोशिश करती हूँ कि कम से कम चीनी खाएँ। इसके बाद देखिए सासू माँ ने क्या गिफ्ट भेजा है हम सबके लिए, बच्चे के लिए, अपने पोते के लिए। तो यहाँ पर एक गिफ्ट है, तो देख सकते हो यहाँ पे थैले में क्या गिफ्ट है। अभी अजय ही दिखाएगा कि मेरे दादी जी ने क्या गिफ्ट भेजा है। तो यहाँ पे अजय
ओपन कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो क्या है, अभी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये है देखिए चावल का भुंजा, हम सब में गांव में भुंजा बोलते हैं। तो ये चावल का भुंजा है। तो बच्चे अभी तुरंत जस्ट दो सब के सब लेने लगे हैं। थोड़ा सा मैं भी लिया हूँ और थोड़ा सा ये हार्ड वाला कच्चा चावल का भुंजा है। तो बस ये, ये हल्का वाला मुरमुरे नहीं है, ये दूसरा भुंजा है। I hope आपको आज की ब्लॉग ज़रूर पसंद आई होगी। चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।